पीड़ित का नाम मोहम्मद इसराफिल अंसारी, पिता का नाम एमडी सलीम मियां, उम्र 24 साल, पदनाम टिप्पर चालक, कंपनी का नाम ओएसईपीएल सिविलियन कंपनी। दुर्घटना की तिथि तेईस ग्यारह दो हजार अठारह। दुर्घटना का समय दोपहर लगभग दो बज के पंद्रह मिनट पर। दुर्घटना की जगह कोयला परिवहन सड़क। ये घटना दिनांक तेईस ग्यारह दो हजार अठारह में महानदी कोलफील्ड्स लिमिटेड के वसुंधरा एरिया अंतर्गत कुल्दा परियोजना के कोयला परिवहन सड़क पर हुई, जहां ईएसएम एवं सिविलियन कंपनी के लगभग 300 टिपर सरफेस माइनर फेस से कोयला स्टॉक, कनिका साइडिंग एवं सारदेगा साइडिंग को रोजाना कोयला परिवहन करते हैं। दुर्घटना की जानकारी। दिनांक तेईस ग्यारह दो हजार अठारह को दुर्घटना के दिन लगभग एक बज के छियालीस मिनट पे सीएचपी गेट पर टिपर एंट्री रजिस्टर के अनुसार टिपर संख्या O D one six C five nine three zero top OB सड़क के नीचे कोयला परिवहन सड़क के माध्यम से खदान परिसर में प्रवेश किया। जब ये ओबी हॉल रोड और कोयला परिवहन सड़क के जंक्शन पर पहुंचा तो उपस्थित ब्लास्टिंग गार्ड ने लाल झंडा दिखाकर और सीटी बजाकर टिपर को रोकने की कोशिश की, लेकिन टिपर चालक ने ब्लास्टिंग गार्ड के निर्देशों का पालन नहीं किया और खतरे के क्षेत्र में आ गया। दोपहर दो बज के दस मिनट पे टॉप कोयला बेंच का ब्लास्टिंग हुआ था, जिसका कुछ कोयला मिडिल कोयला बेंच पे आ गिरा। इस समय के दौरान जब टिपर ब्लास्टिंग जोन के समीप पहुंच गया, मिडिल कोयला बेंच का कुछ ब्लास्ट मटेरियल कैबिन के साथ साथ टिपर की ओर गिर गया और टिपर चालक कैबिन के अंदर दब गया और गंभीर रूप से घायल हो गया। पीड़ित को एम्बुलेंस से अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल पहुंचने के बाद डॉक्टर ने पीड़ित की जांच की और उसे मृत घोषित कर दिया। सिफारिशें। ब्लास्टिंग ऑपरेशन से पहले कुशल और प्रभावी तरीके से पहरेदारी सुनिश्चित की जानी चाहिए। सभी अलार्मिंग उपकरणों का कुशल उपयोग कड़ाई से किया जाए। संचार अंतर यानी कि कम्युनिकेशन गैप को खत्म करने के लिए विभिन्न संचार माध्यम से संचार प्रणाली को प्रभावी बनाया जाए। यदि किसी भी कमी को ब्लास्टिंग अधिकारी द्वारा महसूस किया जाता है तो इसकी सूचना तुरंत वरिष्ठ अधिकारियों को दी जानी चाहिए। अगर ब्लास्टिंग अधिकारी ब्लास्टिंग ओवरमैन द्वारा किसी भी तरह की अलार्मिंग और संचार प्रणाली में कोई कमी महसूस की जाती है तो कोई ब्लास्टिंग ना की जाए। ब्लास्टिंग संचालन के बारे में ब्लास्टिंग दल के बीच अधिक और प्रभावी जागरूकता पैदा की जा सकती है।